आलक्समी खान में आपका सौाबत आज हम बना रहे हैं को ऐसे मठाई रख्सा स्कार की हम दोटेश की सब यहां सकर को एकदम बारिक पीशना है, मोटा नहीं रखना है, एकदम बारिक फाइन पीशना है, अब हम पीशेंगे डेसिकेटर कोकोनट, यानि की बुरा नारेल का बुरा है, इसको एक बार फाइन पीश लेते हैं, साथ में डालेंगे थोड़े से काजू, और थोड़ा सा इलाइची पाउडर, या बार में मिक्स करो तब भी डाल सकते हो, आदा कप लेंगे दूद पाउडर, वह आप कोई सी कंपनी का ले सकते हो, सब आदा कप ही लिया है, सारे एक ही यहना कप से लिया हुआ है, तो उसका त्यान रखें, मिक्स कर दें, अच्छी तरह से, अब इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा दूद, ज्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा ही डालना है, क्योंकि यह गीला होते ही, सकर भी अपना पानी छोड़ना शुरू कर देता है, अब इसमें डालेंगे एक चमच घी, साइनिंग के लिए, और इसको अच्छी तरह से हलके आतों से गूंद लेते हैं, सब मिलाके हमने इसमें तीन समस दूद यूज किया है, और यह बन गया है, लड़ू इसके बनाएंगे, तीन पार्ट, और गोल गोल बनाके, फिर इनको लंबा बेल लेंगे अभी एक मिनट, इसे लंबा रोल, यहां हमने एक ट्रेर रेडी कर रखिये, एलुमिनियूम फोई लगा के, उस भी हम इसको रख देंगे ऐसे, थोड़ ज़ेर के लिए, थोड़े बड़े चार रोल बना लिए, आपको पेड़े बनाने हो, तो पेड़े भी बना सकते हो, हमने रोल बनाएं, अब इसको थोड़ी देर के लिए हवा में रख देंगे, बस पंदर मिनट, ताकि इनका मुष्टर सुख जाए, फिर इनको कटिंग करेंगे, अब इन पर, एक पर हम, चांदी का वार्क लगाएंगे, क्योंकि आज के लोग कम खाते हैं, इसलिए सब पर लगा के नहीं दिखाएंगे, कट कर लेते हैं, अपने पसंद के हिसाब से, छोटे, बड़े, कैसे किस करने हो, एक पर मुष्ट मिठाई बनके रेड़ी, रख्षा बंदनी स्पेसल, मिठाई बनके रेड़ी, खाने के लिए तयार, आपको हमारा वीडियो पसंद आए, तो लाइक करें, सेयर करें, सबस्क्राइब करें, नहीं हैं, वो भी सबस्क्राइब करें, ताकि आगे आपको वीडियो मिलता रहें,